Hello Friends, स्वागत है आपका हमारी चैनल Maitree's Good Food में। आज की मज़ेदार और नई रेसिपी में हम बनाने वाले हैं aloo lachha namkeen chivda, जो कि हर व्रत और उपवास में खाया जाता है। Navratri के दिनों में हर घर में कोई ना कोई उपवास और व्रत रहता है, तो आप भी अपने घर पर अपनी फैमिली में कोई भी व्रत रहता है तो इस तरीके से आप aloo lachha chivda ज़रूर से बनाएंगे। इसे बनाना बहुत ही आसान है, तो चलिए इसे बनाते हैं। यहाँ पर मैंने दो बड़ी साइज़ का आलू लिया है, तलने के लिए तेल लिया है। यहाँ पर एक बाउल मैंने कच्ची मूंगफली ली है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, तीन चम्मच मैंने पिसी हुई चीनी, आधा चम्मच आमचूर और स्वाद के अनुसार नमक लिया है। सबसे पहले हम आलू के छिलकों को निकाल लेंगे। आलू के छिलके को निकालने के बाद हमें इसे ग्रेट करना है। बड़े वाले ग्रेटर से ही हमें ग्रेट करना है। छिलके निकालने के बाद आलू को हम सीधे पानी में डालेंगे। यहाँ पर मैंने दोनों आलू को अच्छे से छील लिया है और इसे सीधे पानी में ही डाला है। अब बड़े वाले ग्रेटर की मदद से हम आलू को ग्रेट कर लेंगे। आप छोटे वाले ग्रेटर से भी ग्रेट कर सकते हैं, लेकिन उससे ये चिवड़ा अच्छा नहीं बनेगा, तो आप इस तरह बड़े वाले ग्रेटर से ही अच्छे से आलू को ग्रेट करिएगा। और जब आप चिवड़ा बनाएं तब याद रखिए कि आलू थोड़े से बड़े ही लेने हैं। यहाँ पर मैंने दोनों आलू को अच्छे से ग्रेट कर लिया है। आप देख सकते हैं आलू हमारे अच्छे से ग्रेट हो गए हैं और उसे सीधा पानी में ही ग्रेट करना है, वरना वो काले पड़ जाएंगे। यहाँ पर आलू ग्रेट हो गए हैं और इसमें बहुत सारा स्टार्च है। अभी हम इसे दो से तीन पानी से अच्छे से वॉश करना है ताकि इसके अंदर का स्टार्च है वो निकल जाए। जब तक पानी साफ़ आ जाए तब तक वॉश करेंगे। यहाँ पर पानी एकदम साफ़ हो गया है। मैंने इसे तीन से चार बार अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इसका सारा पानी हम निकालेंगे, उसे साइड में रख देंगे। अब एक कॉटन का कपड़ा ले लेंगे, उसके ऊपर हम आलू के लच्छे को डाल देंगे। सारा पानी नितारने के बाद इस तरह आलू के लच्छे को हम कपड़े के ऊपर डाल देंगे और इसे 10 मिनट पंखे के नीचे रख देंगे ताकि वो अच्छे से सूख जाए। यहाँ पर 10 मिनट के बाद आलू के लच्छे हमारे अच्छे से सूख गए हैं। इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहा। याद रखें इसमें पानी बिल्कुल नहीं रहना चाहिए। यहाँ पर तेल भी हमारा गर्म हो चुका है। इसके अंदर हम थोड़े से आलू के लच्छे डालेंगे और अच्छे से इसे फ्राई करेंगे। इसे हमें लो फ्लेम पर ही फ्राई करना है ताकि वो एकदम क्रिस्पी बने। अगर हाई फ्लेम पर हम इसे फ्राई करेंगे तो वो जल्दी से पक जाएंगे और वो एकदम कुरकुरे नहीं बनेंगे और जल्दी से जल भी जाएंगे। यहाँ पर मैंने तीन मिनट तक इसे लो फ्लेम पर अच्छे से फ्राई किया है। ये एकदम क्रिस्पी और कुरकुरा बन गया है।
इसका कलर भी चेंज हो गया है। अब एक्स्ट्रा तेल निकालकर हम इसे एक प्लेट में निकालेंगे। इसी तरह हम सारे लच्छे को फ्राई कर लेंगे। सारे लच्छे हमने फ्राई कर लिए हैं। उसी तेल में अब हम मूंगफली को भी फ्राई कर लेंगे। मूंगफली मैंने कच्ची ली थी तो अब हम इसे भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। मूंगफली को भी लो फ्लेम पर फ्राई करेंगे और मूंगफली को फ्राई करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता। यहाँ पर मूंगफली हमारी फ्राई हो चुकी है। एक मिनट में ही ये फ्राई हो जाती है। इसे भी हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। इसी तरह मैंने सारी मूंगफली को भी फ्राई कर लिया है। आलू लच्छा भी हमारा अच्छे से फ्राई हो गया है। अब हम फ्राई किए हुए आलू लच्छा के अंदर फ्राई की हुई मूंगफली डाल देंगे। मूंगफली डालने के बाद अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। दोनों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसके अंदर आप चाहे तो बादाम भी थोड़ी सी फ्राई कर कर डाल सकते हैं, उससे भी ये चिवड़ा बहुत ही अच्छा बनेगा। अब इसके अंदर स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर देंगे। नमक मैंने व्रत वाला ही लिया है, जो उपवास में लोग खाते हैं वही नमक है, सिंधा नमक। अब इसमें लाल मिर्च पाउडर और आमचूर पाउडर डाल देंगे। अब इसमें तीन चम्मच जितनी हम पिसी हुई चीनी डाल देंगे। चीनी से ही इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर आप व्रत में लाल मिर्च नहीं खाते तो उसकी जगह आप काली मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। पाउडर बनाकर इसे आप इसमें डाल सकते हैं और अच्छे से मसालों को लच्छे में मिक्स कर लेंगे। मसाले अच्छे से मिक्स हो गए हैं। अब आप इसकी आवाज़ सुनिए। बहुत ही क्रंची और कुरकुरा हमारा aloo lachha chivda बन गया है। बिल्कुल बाज़ार में मिलने वाला आलू चिवड़ा इसी तरह बनता है और टेस्ट में भी वो बिल्कुल ऐसे ही लगता है। अब बनाया हुआ चिवड़ा हम एक प्लेट में सर्व कर लेंगे। आप भी अपने घर पर अपनी फैमिली के लिए और अपने लिए उपवास और व्रत में इस aloo lachha chivda को ज़रूर से बनाएगा। इस चिवड़े को आप डब्बे में भरकर एक महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं। जब भी उपवास और व्रत में थोड़ी बहुत भूख लगती है तो आप, आप डिब्बे में से इस चिवड़े को निकाल कर खा सकते हैं। बहुत ही टेस्टी और लाजवाब बनता है। आप अपने घर पर इस तरह नवरात्रि के दिनों में इसे ज़रूर से ट्राई करिएगा और बनाने के बाद हमें कमेंट में कहिएगा कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। मिलते हैं ऐसी ही नई वीडियो में नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।